Friends, welcome to study globe. दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल study globe में। आपकी सफलता हमारा संकल्प। जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, हम डेली बेसिस पर top 20 most expected question करते हैं दोस्तों, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चाहे वो आपका एग्जाम दोस्तों SSC CGL का हो, CHSL का हो, cpo, SI, NTPC, Group D, आपका कोई भी स्टेट एग्जाम हो दोस्तों। इस सेशन में हम history, geography, polity, science, current affair, economics के दोस्तों सारे मिक्स क्वेश्चन करते हैं जो आपको आपके एग्जाम में दोस्तों सीधा सीधा देखने को मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और डेली सेशन होता है आपका मंडे टू फ्राइडे रात को साढ़े नौ बजे दोस्तों। आज इस सेशन का इकतालीसवां दिन। चलिए बना देरी करें, आज का सेशन हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने ये है, जल्दी से करेंगे आप लोग आंसर। चलिए बताइए, अभी हाल ही में डीसीजीआई ने ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा विकसित कोरोना वैक्सीन के चरण दो और चरण तीन मानव नैदानिक परीक्षण संचालन करने के लिए निम्नलिखित में से किसे अनुमति दी गई है? बताइए दोस्तों। हाल ही में डीसीजीआई ने दोस्तों फेज़ टू और फेज़ थ्री की ह्यूमन ट्रायल के लिए दोस्तों कोरोना वैक्सीन की, ठीक है, किस कंपनी को दोस्तों कॉन्टैक्ट दिया है, जल्दी से बताइए। तो दोस्तों ये मिला है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। ठीक है, ऑप्शन सेकंड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ध्यान रखिएगा, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को ये अनुमति दी गई है। ठीक है, तो दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो आप लोग ये याद रखिएगा। ठीक है, एग्जाम में दोस्तों आपके क्वेश्चन जरूर बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। और जिन्होंने भी अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो आप लोग सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें, और जो भी चैनल पर नए आए हुए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ठीक है, चलिए आंसर दीजिए, निम्नलिखित में से किसे भारत के राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर के रूप में जाना जाता है? आंसर कीजिए, who among the following is known as the designer of national flag of India. चलिए आंसर कीजिए दोस्तों जल्दी से, किसे जाना जाता है दोस्तों? पिंगली वेंकैया को। ठीक है, तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, पिंगली वेंकैया को दोस्तों, ठीक है, राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर के रूप में जाना जाता है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, लेकिन मेरा आपसे क्वेश्चन ये है दोस्तों, जो हमारा फ्लैग होता है इसकी लेंथ और ब्रेथ का रेशियो कितना होता है, जल्दी से आंसर करिए, बताइए दोस्तों। लेंथ और ब्रेथ का रेशियो बताइए, एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों ध्यान रखिए, लेंथ और ब्रेथ का रेशियो दोस्तों कितना होता है, थ्री रेशियो टू रेशियो में दोस्तों क्या होता है, फ्लैग का ये रेशियो होता है। ठीक है, ये रेशियो भी आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री पर। चलिए आंसर कीजिए जल्दी से, बताइए इसका आंसर क्या होगा। What type of rock forms when the magma cools and freezes. बताइए दोस्तों, जब मैग्मा ठंडा और जमने पर किस प्रकार की चट्टान का निर्माण होता है, बताइए।
जो दोस्तों आपका ज्वालामुखी, जब जब दोस्तों आपका ज्वालामुखी फटता है, जिससे जो दोस्तों मैग्मा निकलता है वो ठंडे होने पर दोस्तों किस चट्टान में परिवर्तित हो जाता है, बताइए क्या होगा आपका आंसर दोस्तों? मेटाफर्मिक, अवसादी, आग्नेय या हल्की चट्टान है, बताइए दोस्तों आपका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा, जब भी दोस्तों मैग्मा ठंडा होता है और उस पर जमने पर जिस पर जो चट्टान बनती है दोस्तों वो किस प्रकार कौन सी होती है? आग्नेय चट्टान है, ठीक है, इग्निशियस। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन थर्ड आपका बिल्कुल आंसर सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और सबसे ज़्यादा चट्टानें दोस्तों यही पाई जाती हैं। लगभग जो दोस्तों अर्थ की क्रस्ट पर 85% दोस्तों जो रॉक्स होती हैं वो कौन सी हैं? इग्निशियस रॉक हैं, ठीक है दोस्तों। और ये भी ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो दोस्तों जो आपकी इग्निस रॉक्स होती हैं, अग्नायस चट्टानें होती हैं दोस्तों, इनमें दोस्तों जो जीवाश्म होता है वो नहीं पाया जाता है दोस्तों। जो आपके फॉसिल्स होते हैं वो इसमें नहीं पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए दोस्तों, अच्छा आग्नेय इग्निस चट्टानों के एक से दो आप एग्जाम्पल बताइए जल्दी से दोस्तों। इग्निशियस रॉक के दोस्तों एक से दो एग्जाम्पल बताइए कौन से होंगे। तो दोस्तों जो आपकी ग्रेनाइट होती है, ठीक है, ग्रेनाइट दोस्तों आपकी कौन सी रॉक है? इग्निशियस रॉक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। जो आपकी बेसाल्ट होती है ये भी आपकी क्या है? इग्निशियस रॉक है, ठीक है दोस्तों। ग्रेनाइट बेसाल्ट दोस्तों बहुत पूछी जाती है, तो आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पर जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा देश परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करने वाला अरब विश्व का पहला देश बन गया? बताइए दोस्तों, जितनी भी गल्फ कंट्री हैं उनमें से कौन सा देश ऐसा है जो परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करने वाला प्रथम देश बन गया? जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। ऐसा करने वाला दोस्तों कौन सा देश बन गया है? आपका संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ठीक है। तो ऑप्शन थर्ड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। यूएई पहला देश बन चुका है दोस्तों जो परमाणु ऊर्जा का उत्पादन कर रहा है, ठीक है दोस्तों, साउथ कोरिया के साथ मिलके, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों आप लोग। यूएई की दोस्तों करेंसी क्या है, जल्दी से बताएंगे आप लोग। करेंसी क्या है यहाँ की दोस्तों? करेंसी यहाँ पर चलती है यूएई दिरहम, ठीक है। करेंसी आप लोग याद रखेंगे दोस्तों, यूएई दिरहम यहाँ की करेंसी चलती है। और दोस्तों कैपिटल क्या है यहाँ की? अबू धाबी दोस्तों यहाँ की कैपिटल है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ की प्रेसिडेंट कौन है? प्रेसिडेंट का नाम बताइए जल्दी से। यूएई के प्रेसिडेंट का नाम क्या है दोस्तों? खलीफा, ठीक है, बिन जायद। खलीफा बिन जायद दोस्तों यहाँ के क्या हैं? प्रेसिडेंट है, ठीक है दोस्तों। ये सारे फैक्ट्स आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। चलिए जल्दी से करेंगे आप लोग आंसर। बताइए, नाभिक के रेडियोधर्मी क्षय के दौरान निम्नलिखित में से किस विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्पादन होता है? चलिए आंसर कीजिए जल्दी से। Which of the following electromagnetic waves is produced during radioactive decay of the nucleus? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों आप लोग।
जब भी नाभिक से दोस्तों रेडियोधर्मी क्षय होता है उस दौरान दोस्तों कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्पादन होता है? दोस्तों कौन सी निकलती हैं आपकी? गामा किरणें, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, गामा रेस, ठीक है। और ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग कि गामा रेस की दोस्तों जो भेदन क्षमता होती है वो भी सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को क्वेश्चन पसंद आ रहे होंगे। सारे के सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके एनसीईआरटी बेस्ड हैं, ठीक है। इसी तरीके के क्वेश्चन आपके दोस्तों एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। आपको ध्यान रखिए, आप जो भी एग्जाम देंगे नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आपको दोस्तों इस सेशन से देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए इसका आंसर कीजिए, माउंट कोजिएस्को किसकी उच्च बिंदु है? बताइए दोस्तों, माउंट कोजिएस्को किस देश का उच्च बिंदु है? जल्दी से आंसर करिए, जल्दी से बताइए दोस्तों, माउंट कोजिएस्को किस देश का उच्च बिंदु है? दोस्तों ये उच्च बिंदु है ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, माउंट कोजिएस्को ऑस्ट्रेलिया का उच्च बिंदु है, ठीक है दोस्तों। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? ऑस्ट्रेलियाई डॉलर दोस्तों यहाँ की करेंसी है, ठीक है। कैपिटल दोस्तों क्या है ऑस्ट्रेलिया की? कैनबरा, ठीक है। कैनबरा दोस्तों यहाँ की कैपिटल है दोस्तों। और पीएम यहाँ के कौन है, प्राइम मिनिस्टर कौन है? स्कॉट मॉरिसन, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखेंगे, स्कॉट मॉरिसन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के पीएम है, ठीक है दोस्तों। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो दोस्तों भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? के टू, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पर। चलिए आंसर कीजिए, which of the following planet is the smallest? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे छोटा है? बताइए दोस्तों। जो भी आपको सामने ये आपको प्लेनेट दिए गए हैं, मरकरी, यूरेनस, मार्स, नेपच्यून, इनमें से दोस्तों सबसे छोटा प्लेनेट कौन सा है? बताइए, जल्दी से आंसर करेंगे। तो दोस्तों इनमें से सबसे छोटा प्लेनेट कौन सा है? मरकरी, बुध, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगर मैं आपसे कहूं कि सबसे बड़ा प्लेनेट कौन सा है, उसका नाम बताइए, जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों। तो सबसे बड़ा प्लेनेट आपका दोस्तों कौन सा है? जुपिटर, ठीक है। जुपिटर दोस्तों आपका सबसे बड़ा प्लेनेट है, ठीक है दोस्तों। बृहस्पति आपका सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। अगर दोस्तों मैं आपसे कहूँ तो दोस्तों हमारा अर्थ है, पृथ्वी है दोस्तों, ये कौन से साइज पे है? तो दोस्तों ये अपने पाँचवें नंबर का सबसे बड़ा ग्रह है अपना पृथ्वी अर्थ, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पर। जल्दी से करिए आप लोग आंसर। वेकअप इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? जल्दी से आंसर करेंगे। Who is the author of the book wake up India? तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा बताइए दोस्तों, वेकअप इंडिया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है?
तो दोस्तों ये लिखी गई है एनी बेसेंट द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन थर्ड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, वेकअप इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? एनी बेसेंट के द्वारा, ठीक है दोस्तों। इंपॉर्टेंट बुक है, एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो दोस्तों आप लोग दिमाग में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पर। चलिए आंसर कीजिए। Which Indian ruler appointed Ibn Battuta as the Qazi और जज ऑफ दिल्ली? बताइए किस भारतीय शासक ने इब्न बतूता को दिल्ली का काजी या न्यायाधीश नियुक्त किया? बताइए दोस्तों किसने किया था? क्या हुआ दोस्तों आपका आंसर जल्दी से बताइए। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा आपकी थर्टीन थर्टी थ्री में दोस्तों ये अफ्रीकी यात्री थी दोस्तों, मोरक्को के रहने वाले, ठीक है। कौन? इब्न बतूता, जो दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आए थे दोस्तों, और मोहम्मद बिन तुगलक ने ही इनको क्या बनाया था? काजी या न्यायाधीश की नियुक्त किया था, ठीक है। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपसे ईयर पूछ लें तो ईयर कितनी होगी? थर्टीन थर्टी थ्री। कंट्री दोस्तों थी इनकी मोरक्को, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों। During which Mughals reign was Jizya imposed? बताइए दोस्तों किस मुगल के शासनकाल के दौरान जजिया कर दोबारा लगाया गया था? बताइए जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। जजिया कर दोस्तों कौन से मुगल शासन के काल में दोबारा लगाया गया था? तो दोस्तों याद रखिएगा फिफ्टीन सिक्सटी फोर में, ठीक है। अकबर के समय दोस्तों इसको क्या कर दिया गया था? ख़त्म कर दिया गया था। लेकिन सिक्सटीन सेवेंटी नाइन में दोस्तों औरंगजेब द्वारा दोस्तों इसको पुनः चालू कर दिया गया था, ठीक है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा? औरंगजेब, ठीक है। औरंगजेब दोस्तों आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। औरंगजेब ने दोस्तों सिक्सटीन सेवेंटी नाइन में फिर से जजिया कर चालू कर दिया गया था। और दोस्तों अगर आपसे पूछ लें कि बंद किसने किया था, तो दोस्तों अकबर ने किया था। कब किया था? फिफ्टीन सिक्सटी फोर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। जल्दी से करिए आप लोग आंसर। हाल ही में बताइए कौन से राज्य ने इंदिरा रसोई योजना के तहत आठ रुपये में भोजन प्रदान करेगा? बताइए दोस्तों कौन से स्टेट ने दोस्तों इंदिरा रसोई योजना चलाई है जिसके तहत आठ रुपये में दोस्तों आपकी भोजन प्रदान होगा? ऐसा करने वाला दोस्तों कौन सा राज्य है? जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। तो दोस्तों ऐसा करने वाला राज्य है राजस्थान, ठीक है। ऑप्शन फोर्थ आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, राजस्थान। राजस्थान की दोस्तों कैपिटल क्या है? जयपुर दोस्तों यहाँ की कैपिटल है। गवर्नर दोस्तों कौन है राजस्थान के? जल्दी से बताएंगे, कलराज मिश्रा, ठीक है। कलराज मिश्रा दोस्तों यहाँ के गवर्नर हैं। और दोस्तों सीएम कौन है? चीफ मिनिस्टर कौन है दोस्तों? अशोक गहलोत, ठीक है। अशोक गहलोत यहाँ के दोस्तों क्या है? सीएम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इंदिरा रसोई योजना दोस्तों किसके द्वारा चलाई गई है? राजस्थान के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर जल्दी से करेंगे आप लोग आंसर। बताइए, हाल ही में वैज्ञानिक ने पहली बार शुक्र ग्रह पर देखे जाने वाले दर्जनों सक्रिय ज्वालामुखी स्थलों की खोज की है। शुक्र ग्रह के पे कितने चंद्रमा हैं? यानी दोस्तों आपसे ये पूछा गया है, जो दोस्तों आपका शुक्र ग्रह है, ठीक है, वीनस जो दोस्तों आपका प्लेनेट है, इस पर कितने सैटेलाइट हैं इसके, बताइए कितने उपग्रह हैं दोस्तों इसके? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो आपकी मरकरी है और दोस्तों वीनस है, बुध और शुक्र के दोस्तों कोई भी उपग्रह नहीं है, यानी कि कोई भी सैटेलाइट नहीं है। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर जल्दी से करेंगे आप लोग आंसर। बताइए, एनी बेसेंट के अलावा निम्नलिखित में से किसने भारत में होम रूल आंदोलन शुरू किया? बताइए, आंसर कीजिए। Apart from Annie Besant who among the follow start the home rule movement. तो दोस्तों याद रखिएगा 1960 में, 1916 में दोस्तों एनी बेसेंट ने चालू किया था और दोस्तों किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सेकंड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। एनी बेसेंट ने और गंगाधर तिलक ने दोस्तों दोनों ने होम रूल आंदोलन चलाया था 1916 में, ठीक है दोस्तों। फर्क इतना है कि इन्होंने कहाँ पे स्टार्ट किया था? पुणे में, और एनी बेसेंट ने दोस्तों तमिलनाडु के अडियार से, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। और दोस्तों किसी भी क्वेश्चन में कोई भी किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे, ठीक है दोस्तों, आपके सारे डाउट क्लियर किए जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर करेंगे आप लोग। 1934 में साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किसने किया था? बताइए जल्दी से। साइक्लोट्रॉन का आविष्कार दोस्तों किसने किया था? तो दोस्तों किसने किया था साइक्लोट्रॉन का आविष्कार? अर्नेस्ट ओ लॉरेंस ने, ठीक है। ऑप्शन फोर्थ आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। अर्नेस्ट ओ लॉरेंस ने दोस्तों साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया था दोस्तों। तो ऑप्शन फोर्थ आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और साइक्लोट्रॉन किस यूज में आता है दोस्तों? जो आपके चार्ज पार्टिकल होते हैं, ठीक है दोस्तों, आपके चार्ज पार्टिकल होते हैं, आवेशित कण होते हैं दोस्तों, उनकी स्पीड गति मापने के लिए दोस्तों साइक्लोट्रॉन का यूज किया जाता है, जिसकी खोज की थी अर्नेस्ट ओ लॉरेंस ने, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर दोस्तों। चलिए अब थोड़ा स्पीड में करेंगे हम क्वेश्चन, जल्दी से आंसर करिए। भारतीय संविधान की राजनीति के निर्देशक सिद्धांत किस संविधान से लिए गए हैं? बताइए दोस्तों, आंसर कीजिए जल्दी से। The directive principle of state policy दोस्तों किस कंट्री के दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए हैं? तो दोस्तों किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन लिए गए हैं? आयरलैंड से, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है संविधान के दोस्तों कौन से पार्ट में है? पार्ट फोर में दोस्तों मेंशन है आर्टिकल थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन तक, ठीक है।
आर्टिकल 36 से 51 तक दोस्तों आपके राजकीय नीति निर्देशक तक दोस्तों मेंशन है संविधान में। पार्ट फोर आर्टिकल 36 से 51 दोस्तों पार्ट भी याद रखिएगा आप लोग, आर्टिकल भी याद रखिएगा, ये भी आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 पर जल्दी से करेंगे आप लोग answer. What was the name of the biography of Harshavardhana? बताइए दोस्तों हर्षवर्धन की जीवनी का नाम क्या था? जल्दी से आप लोग करेंगे आंसर, इजी क्वेश्चन है। तो दोस्तों हर्षवर्धन की जीवनी का नाम क्या था? हर्षचरित्र, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, जो किसके द्वारा लिखी गई थी? बाणभट्ट द्वारा, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखेंगे, बाणभट्ट द्वारा दोस्तों लिखी गई थी हर्षचरित्र, जो दोस्तों किसकी जीवनी है? हर्षवर्धन की, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 पर जल्दी से करेंगे आप लोग आंसर। बताइए अभी हाल ही में किसने ब्रिटिश ग्रांड प्रिक्स 2020 जीता है? जल्दी से आंसर करिए। अभी हाल ही में किसने ब्रिटिश ग्रांड प्रिक्स 2020 जीता है दोस्तों? दोस्तों किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने, ठीक है। ऑप्शन थर्ड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों इनका जो लास्ट राउंड था उसमें तो दोस्तों इनका टायर भी पंचर हो गया था, फिर भी यही जीते हैं, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा Lewis Hamilton British Grand Prix 2020 जीत चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पर जल्दी से करेंगे आप लोग answer. Buying and selling goods on the internet is called. बताइए दोस्तों इंटरनेट पर सामान खरीदना और बेचना क्या कहा जाता है? जल्दी से बताएंगे। तो दोस्तों इसका कई बच्चे आंसर दे देंगे ऑनलाइन शॉपिंग दोस्तों, जो कि आपका बिल्कुल गलत आंसर होगा दोस्तों। इंटरनेट पर सामान खरीदना और बेचना दोस्तों आपका क्या कहलाता है? ई कॉमर्स कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन सेकंड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पर। चलिए बताइए दोस्तों अभी हाल ही में बी एस येदियुरप्पा कोविड नाइन्टीन के लिए सकारात्मक परीक्षण आया है, वह किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? बताइए दोस्तों बी एस येदियुरप्पा किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? जल्दी से आंसर कीजिए दोस्तों, कहाँ के हैं? कर्नाटक के, ठीक है। तो ऑप्शन सेकंड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। कर्नाटक के गवर्नर कौन है? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों, गवर्नर है बाजू भाई वाला, ठीक है। बाजू भाई वाला यहाँ के दोस्तों क्या है? गवर्नर है, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों। और यहाँ के दोस्तों डिप्टी सीएम कितने हैं? तीन हैं, ठीक है दोस्तों। और तीनों के नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, ठीक है, ध्यान करिएगा दोस्तों, तीनों के नाम आपको कमेंट सेक्शन में लिख के देना है, जो भी यहाँ के डिप्टी सीएम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 पर जल्दी से करेंगे आप लोग आंसर। बताइए आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खारदुंगला पर्वतीय दर्रा किस राज्य में स्थित है? जल्दी से आंसर करिए दोस्तों। खारदुंगला पर्वतीय दर्रा दोस्तों किस राज्य में? हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, जम्मू एंड कश्मीर या सिक्किम में? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों। तो खारदुंगला दोस्तों कहाँ पर स्थित है? जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो ऑप्शन थर्ड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, जैसे कि आप पिक्चर में देख भी सकते हैं कितना ब्यूटीफुल व्यू आ रहा है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अच्छा ये बताइए सिक्किम में दोस्तों कौन कौन से पासेस हैं? दोस्तों सिक्किम में कौन कौन से हैं?
नाथुला और जेलेपिला। ठीक है दोस्तों, ये आपके कहाँ लोकेटेड हैं? सिक्किम में दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा दोस्तों, नाथुला जेलेपिला आपके कहाँ सिचुएटेड है? सिक्किम में दोस्तों। हिमाचल प्रदेश में दोस्तों आपको कौन से दर्रे देखने को मिलते हैं दोस्तों? कौन से? रोहतांग आपका हिमाचल प्रदेश में है, सिपकला दोस्तों आपका हिमाचल प्रदेश में, बारालाचा दर्रा भी दोस्तों आपका कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में दोस्तों। और उत्तराखंड में दोस्तों कौन कौन से आपको पासेस देखने को मिलते हैं? उत्तराखंड में दोस्तों आपको थानकला, माना, नीति, लिपुलेख, ठीक है दोस्तों, ये सारे पासेस आपको उत्तराखंड में देखने को मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो आप लोग सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो दोस्तों तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ठीक है, और दोस्तों जो भी चैनल पर नए आए हुए हैं तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको आने वाले नोटिफिकेशन मिल सकें। और इस वीडियो की दोस्तों पीडीएफ के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। टेलीग्राम चैनल का नाम है study globe. ठीक है, चलिए दोस्तों कल मिलते हैं सेम टाइम सेम प्लेस पर। Thank you, bye bye.